नमस्कार, आप देख रहे हैं Public Views India और मैं आपके साथ Jitendra Shukla. बात करेंगे हमारे गृह मंत्री AmitShah के कलकत्ता में दिए हुए भाषण की, जिसमें उन्होंने कहा कि किसी भी शरणार्थी को कलकत्ता से देश से जाने नहीं देंगे और घुसपैठियों को देश में रहने नहीं देंगे। इसी पर अब सियासत गर्म हो गई है और ओवैसी ने अपने बयान को दोबारा दोहराया और कहा है कि जो मैंने कहा था वो सच हो गया। इसी पर बात करने के लिए इस समय हमारे साथ प्रिया चौधरी जी मौजूद हैं, वो पॉलिटिकल एनालिस्ट है। जानेंगे मैम से क्या विचार है इस सारे मुद्दे को लेके। मैम, सबसे पहले जो शरणार्थी वाली बात कही AmitShah जी ने, उन्होंने कहा कि शरणार्थियों को जाने नहीं देंगे और घुसपैठियों को रहने नहीं देंगे। इसमें भी धर्म की राजनीति अब शुरुआत हो गई इस चीज़ की।
देखिए, जो लोग धर्म की राजनीति कर रहे हैं वो राजनीतिक दिवालियापन अपना दिखा रहे हैं। एक तरफ कहते हैं आप मुद्दों की राजनीति नहीं करते हैं, दूसरी तरफ इस तरह के बयान देते हैं। कहीं ना कहीं देश का आंतरिक माहौल खराब करने की कोशिश कर रहे हैं, यहाँ के लोगों को भड़काने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन मुझे लगता है ये सही समय है जब जनता उनसे खुद सवाल पूछ सकती है कि आप जो घुसपैठिए हमारे संसाधनों पर अधिकार करके बैठे हैं, जिनको आप वोट बैंक की राजनीति के तहत यहाँ पर सारे नागरिक अधिकार दे रहे हैं, हमारा रोजगार दे रहे हैं, हमारा राशन दे रहे हैं, ऐसा आप किस मंशा के साथ कर रहे हैं? क्या हमारे देश की अपनी पॉपुलेशन कम है जो आपको बाहर से पॉपुलेशन मंगानी पड़ रही है?
मैम, सवाल ये उठता है कि बार बार जब नागरिकता दी जाने की बात आती है कि हिंदुओं को नागरिकता दे दी जाए, जो शरणार्थी भाग भाग कराए उनको नागरिकता दे दी जाए, तो सवाल क्यों हम यहूदियों को दे देते हैं नागरिकता, कोई दिक्कत नहीं आती, पारसियों को दे देते हैं नागरिकता, कोई दिक्कत नहीं आती, मगर जब नागरिकता देने की बात आती है हिंदुओं को तो सब परेशान हो जाते हैं कि क्यों नागरिकता दी जा रही है।
अभी अगर कल AmitShah ये बयान दे दें कि जितने भी घुसपैठिए देश में हैं, जितने भी रोहिंग्या देश में घुसे हुए हैं, सबको नागरिकता दे देंगे, तो ये स्वागत करने के लिए खड़े हो जाएंगे। लेकिन आज अगर वो ये कह रहे हैं कि शरणार्थियों को हम शरण देंगे और घुसपैठियों को बाहर निकाल देंगे, तो किस बात के लिए छाती पीटने के लिए खड़े हैं? ये सवाल जनता भी करेगी इन लोगों से, और जनता जवाब दे रही है। जनता के पास एक ही हथियार है जवाब देने का, वोट का माध्यम, और हर बार वोट में इन लोगों को जवाब दे रही है। अब पश्चिम बंगाल की बारी है, आप देखिएगा वहां से भी ममता बनर्जी बाहर हो जानी है। एक चीज की तरफ आप लोगों का ध्यान लेके जाना चाहूंगी, अमेरिका का चुनाव हुआ, ट्रंप जिनको बहुत ही रणनीतिकार इस तरह से माना जाता है कि वो कुछ भी बोलते हैं, लेकिन जिस वादे के साथ वो सत्ता में आए थे आज भी वो उसी वादे पे खड़े हैं। उन्होंने कहा हमारे देश में जो घुसपैठ करके आ रहे हैं इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, उनको हम अपने देश में नहीं आने देंगे और दीवार बनाएंगे। उनकी खूब आलोचना हुई देश में, लेकिन आज भी वो दीवार बनाने के लिए तत्पर अड़े हुए हैं और कह रहे हैं कि मेरे देश के सीमित संसाधन, मेरे देश के नागरिकों के पास उसका रोजगार, उसका अधिकार होना चाहिए। ये बाहर से आने वाले कौन है? अगर इन्हें आना ही है तो ये लीगल तरीके से आए ना, डॉक्यूमेंटेशन करके आए, यहाँ का वीजा लें, यहाँ पे नागरिकता के लिए अप्लाई करें तो हम देंगे। सिर्फ 30-32 करोड़ की जनसंख्या वाला और संसाधनों में समृद्ध देश अगर ये फैसला ले सकता है, इतना विकसित देश, तो हमारे जैसा विकासशील देश, ओवर पॉपुलेटेड देश ये फैसला क्यों नहीं ले सकता है?
मैम, सवाल तो ये भी उठता है ना, ओवैसी ने कहा था कि ये जो असम में हो रहा है इसमें जितनी हिंदू संख्या है सबको नागरिकता दे दी जाएगी देश की, जो मुस्लिम है उन्हें निकाल के फेंक दिया जाएगा। तो उन्होंने कहा कि आखिर मुसलमानों को ही टारगेट क्यों किया जा रहा है NRC को लेकर।
क्या ओवैसी को शरणार्थी और घुसपैठिए का अंतर समझ आ रहा है? शायद नहीं आ रहा। ये वही ओवैसी हैं जो कहते हैं कि एक बार 15 मिनट के लिए पुलिस हटा के तो देखो इस देश से, तो उनके बयान पे मैं कुछ नहीं कहना चाहूंगी।
और मैम दो देश दे दिए गए थे ना, तो अब क्यों ज़रूरत पड़ रही है इस चीज़ की? शरणार्थी वैसे होता कौन है, उन मतलब भूल गए शरणार्थी का मतलब क्या होता है?
तो ये बात ओवैसी को समझ आनी चाहिए, जो अपने आप को एडुकेटेड मुस्लिम कहते हैं और ये कहते हैं कि मैं पूरे देश के मुस्लिमों का रिप्रेजेंटेशन करता हूँ। आप रिप्रेजेंटेशन नहीं कर रहे हैं, आप मुस्लिमों को बरगलाने का काम कर रहे हैं, अपनी राजनीति, अपनी सुख सुविधाएं चमका रहे हैं और उन लोगों का कोई विकास नहीं कर रहे हैं।
मैम एक लास्ट सवाल, बांग्लादेश जो बना या पाकिस्तान बना, मुस्लिम बहुसंख्यक है, ठीक है, हिंदू अल्पसंख्यक है, तो आखिर शरणार्थी कौन होगा? क्या मुस्लिम वहां से भाग भाग के आएंगे या हिंदू भाग भाग के आएंगे जो नागरिकता दी जाने की बात?
बहुत अच्छा सवाल किया आपने, लेकिन इसको मैं इस तरह से लेना चाहती हूँ, जो इन दोनों देशों में हमारे हिंदू माइनॉरिटीज़ के साथ इतना बुरा व्यवहार हो रहा है, लड़कियों को ज़बरदस्ती उठा लिया जा रहा है, माइनर लड़कियों को उनका कन्वर्जन कराया जा रहा है, उनसे निगाह किया जा रहा है। मैं उसे निगाह नहीं कहूँगी, उसे रेप कहूँगी। वो दिन दहाड़े उनके साथ हो रहा है, उस पर तो एक भी बयान नहीं आता इन लोगों का, एक भी बार उठकर ये नहीं बोलते कि हम इस चीज़ को उठाते हैं, ये हमारे मानवीय, कम से कम मानवीय अधिकारों के लिए तो बोले कि मानवीय अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, ये क्यों किया जा रहा है, ये तो उसके लिए भी नहीं बोलते हैं।
मैम बयान तो तब आता है जब बात होती है कि पाकिस्तान के जो हिंदू उनको नागरिकता हम दे देंगे, तब कहता है ना कि क्यों हिंदुओं को नागरिकता दे रहे हैं।
दोगलापन दिखाई दे रहा है ना, यही राजनीतिक दिवालियापन है, लेकिन ये उसकी मलाई खा रही है।
जी धन्यवाद मैम।